हाय बच्चों, कैसे हैं आप? अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और अच्छे से आप रह रहे होंगे। ठीक है बच्चों, मैं ये चाहता हूँ आप अच्छे से रहें और अच्छे से पढ़ाई करें। तो बच्चों आपको मैं आज इस क्लास में जो है हमारी पहली क्लास आप कह सकते हैं इलेवेंथ की क्लास, इलेवेंथ के लिए मैथ की क्लास बच्चों आज हम शुरू कर रहे हैं। और आप देखेंगे बच्चों कि आपकी जो NCERT की बुक्स है इलेवेंथ क्लास की, ठीक है, आपके पास अवेलेबल होगी, पक्का होगी। तो बच्चों आप उसमें देखेंगे जो हमारा मैथ का सिलेबस है उसमें सबसे पहला चैप्टर बच्चों आपका जो सबसे पहला चैप्टर आता है वो आपका आता है समुच्चय। ठीक है, तो समुच्चय अब क्या होता है बच्चों, उससे हम शुरुआत करेंगे कि आखिरकार समुच्चय होता क्या है। तो बच्चों सबसे पहले आप देखेंगे चैप्टर फर्स्ट के बारे में, हम आपको उसके बारे में जानकारी देंगे, एग्जाम्पल कराएंगे, एक्सरसाइज कराएंगे और हमारी बच्चों कोशिश पूरी होगी कि उस चीज़ को अच्छे से अच्छे तरीके से हम आपको कराएं, जिससे आप एक बारी में ही, आप कह सकते हो एक ही बारी में उस चीज़ को समझ जाएं। मैं तो आपसे ये कहूँगा बस आपको इतना काम करना है, जो चीज़ कराई जाए जैसे हम आपको बताते हैं उस पॉइंट को साथ साथ नोट करते जाएं, उसकी प्रैक्टिस कीजिए, तो यही चीज़ें आपकी बहुत ज़्यादा आसान होती जाएंगी। तो बच्चों अब शुरू करते हैं इस क्लास का सबसे पहला टॉपिक, सबसे पहले चैप्टर का। देखिए तो बच्चों आप देखेंगे जरा उसमें स्टार्टिंग का जो पॉइंट्स आपका आएगा वो आएगा बच्चों समुच्चय से। समुच्चय से, समुच्चय को बच्चों आप इंग्लिश में एक नाम ये भी कह सकते हो, जैसा आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं Sets. मतलब समुच्चय तो आपका हिंदी का नाम हो गया और Sets आपका हो गया इंग्लिश में। तो बच्चों अब समुच्चय होता क्या है, आखिरकार समुच्चय होता क्या है? बच्चों आप समुच्चय को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं कि समुच्चय जो हमारा है बच्चों एक कलेक्शन होता है। आप कलेक्शन का मतलब समझ गए होंगे, इकट्ठा करना। किसको इकट्ठा करना? आपके वो वस्तुएं भी हो सकती हैं, अवयव हो सकते हैं, कुछ भी बच्चों, पर वो बच्चों कलेक्शन या वो वस्तुएं कैसी होनी चाहिए आपकी? सुपरिभाषित। हिंदी में बच्चों क्या बोलते हैं इसको? सुपरिभाषित। इंग्लिश में मैं आपको बताऊं वेल डिफाइंड, मतलब जो हम बच्चों कलेक्शन करेंगे, मतलब समुच्चय मैंने क्या बताया, क्या होता है समुच्चय? एक कलेक्शन, इकट्ठा करना। तो वो कलेक्शन या इकट्ठा करना आपका सुपरिभाषित होना चाहिए, मतलब उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए निश्चित रूप से, पक्के रूप से। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, देखो एक, एक एग्जाम्पल, तब आपको मैं आगे बताऊंगा कि इसके आगे किस किस प्रकार से इसको परिभाषित करना है। ठीक है, अब देखो जैसे बच्चों मैं कह रहा हूं अंग्रेजी जो वर्णमाला होती है, अंग्रेजी वर्णमाला होती है, उसमें हमको बताया कितने होते हैं अक्षर, 26। तो उन 26 के 26 को आप इकट्ठा कर लो तो वो आपका क्या हो जाएगा, सुपरिभाषित। मतलब जिसके बारे में बच्चों मैं आपको बहुत ढंग से बात कहना चाह रहा हूं, इस बात पर फोकस करना आप, जिसके बारे में हमको जानकारी हो कि हाँ ये हो सकता है, तो वो आपका समुच्चय के अंदर आ जाएगा या समुच्चय कहलाएगा, और अगर नहीं है तो समुच्चय आपका नहीं होगा। तो बच्चों आपको मैंने ये बताया है कि क्या होता है समुच्चय। अब मैं आपको लेके जा रहा हूं इसके आगे वाले पॉइंट्स पर, जो आपको मैंने परिभाषा बताई वो देखो इस प्रकार से भी है। देखिए बच्चों, तो ये आपका आ रहा है यहां से साथ साथ बच्चों जो आप यहाँ बोर्ड पर देख रहे हैं आपको वो चीज़ आपकी एनसीईआरटी की बुक्स में मिलेगी मिलेगी, पर आपको यहाँ समझना है कि आखिरकार वो किस प्रकार उसको बता रहा है, समझा रहा है, उस चीज़ को आपको नोट करना है बस। फिर जैसे आप समझ लेंगे फिर हम आएंगे इसके एग्जाम्पल पर। अब देखिए बच्चों, तो आप यहाँ देखेंगे जिसकी मैंने आपको बात बताई वो क्या था, वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को। आगे बच्चों वही बात आ गई जो मैं आपको कह रहा था, सुपरिभाषित बहुत जरूरी है, जिसके बारे में आपको जानकारी हो, जिसके बारे में आपको पता हो, उसका कलेक्शन या उसका संग्रह बच्चों, उसको हम कहते हैं समुच्चय। देखिए आप, वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को हम एक समुच्चय कहते हैं। ठीक, अब बच्चों जरा आगे बढ़ते हैं। बच्चों अब मैं आपको जैसे ही एक चीज और बताता हूं कि जो समुच्चय होता है, ये तो उसकी परिभाषा हो गई कि भाई कि एक संग्रह होता है हमारा सुपरिभाषित। अब आप देखेंगे कि इसमें जो उसके हम कहते हैं कि ये कलेक्शन है या एक इकट्ठा होना है वो, उसमें जैसे आपको मैंने क्या बताया, अंग्रेजी के 26 जो आ रहे हैं इसमें लेटर आ रहे हैं, तो उन 26 को हम कुछ नाम तो देंगे कि भैया क्या है समुच्चय का, क्या है ये। वो देखिए बच्चों यहां आओ, यहां पर हमें निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देना है बच्चों। बिंदुओं का मतलब वही आ गया यहां पर आपका, ये ये बातें आपको पता होनी चाहिए समुच्चय के लिए। देखो इसका फर्स्ट बिंदु क्या कह रहा हो, फर्स्ट पॉइंट बच्चों ध्यान से देखिए, समुच्चय के लिए वस्तुएं हों, अवयव हों या सदस्य हों, वो क्या होते हैं, पर्यायवाची शब्द होते हैं। मतलब जैसे मैं बच्चों अगर मैं कहता हूं कि एक समुच्चय है फलों का, किताबों का, तो वो आपकी किताब के हिसाब से चलेगा समुच्चय, वो फलों के हिसाब से चलेगा। तो कुछ भी आप इसको उसका वो कह सकते हैं पर्यायवाची। उसमें अवयव भी आप कह सकते हैं कि हम फल नहीं कह रहे, हमने एक फलों का बना लिया बच्चों, कलेक्शन बना, बना लिया, एक संग्रह बना लिया। हम ये नहीं कह रहे कि वो फल हैं, हम ये कह रहे हैं कि वो समुच्चय के अवयव हैं। तो ये इसके पर्यायवाची हैं, मतलब हम इसको इस प्रकार से कह सकते हैं, अवयव कह दो आप, वस्तु कह दो या उसका सदस्य, तीनों का मतलब एक ही है, मतलब उसके पर्यायवाची कि एक चीज के दो तीन नाम आपके हो सकते हैं। आगे आइए, सबसे मेन पॉइंट्स बच्चों मैं आपको यहाँ थोड़ा सा बताऊंगा अभी, वो फिलहाल तो अभी हम शुरुआत किससे कर रहे हैं कि समुच्चय को परिभाषित कैसे करना है, क्या होता है आखिरकार ये, ठीक है। तो बच्चों दूसरा पॉइंट्स क्या है इसका, ध्यान से देखिए। समुच्चय को प्राय अंग्रेजी वर्णमाला के बड़ों अक्षरों से निरूपित करते हैं। मतलब आप देखिए, कभी भी अगर समुच्चय के बारे में बात होगी तो उसको किससे दिखाएंगे? अंग्रेजी के बड़े अक्षरों से। देखो जैसे आप मान लो यहां पर कैपिटल ए हो गया, कैपिटल बी हो गया, कैपिटल सी, कुछ भी ले लो आप, पर वो होना क्या चाहिए? अंग्रेजी का बड़ा letter, capital A B C D कुछ भी हो सकता है, पर वो होगा कैसा? बड़ा होगा। जैसे और ले लो X Y Z E T C, कुछ भी ले लो, पर वो क्या होगा बच्चों? बड़ा होगा। ये इसका दूसरा पॉइंट्स है। अब आते हैं तीसरे पॉइंट्स पर। तो बच्चों तीसरे पॉइंट्स क्या कह रहा है वो? समुच्चय के अवयवों को, जैसे मैंने आपको क्या बताया, एक कलेक्शन है समुच्चय, इकट्ठा होना है समुच्चय। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया अंग्रेजी के वर्णमालाओं को, 26 जो होते हैं, ठीक। देखो आपको मैं बताता हूँ, मान लो बच्चों मैं थोड़ा आपको साइड में बता रहा हूँ, बस ये आपको बस समझने के लिए है। जब हम एग्जाम्पल पर आएंगे तो इस पूरी परिभाषा का उपयोग किस प्रकार करना है वो वहां करके बताएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, जैसे मैंने अभी आपको ये पूरी परिभाषा बताई, आपका काम क्या है अब जो बात कही गई है उसको खुद पढ़ के देखा, समझ के देखा कि हाँ क्या क्या हमने आपको बताया है। तो जितना आप खुद अंदर से करके देखेंगे, समझेंगे, उतनी बात आपकी क्लियर होती जाएगी। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों जैसे मैंने आपको क्या बताया अभी कि अंग्रेजी वर्णमाला के 26 होते हैं हमारे, पहली बात। अब देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, आप यहां देखिए बच्चों, जैसे मैंने आपको क्या बताया, समुच्चय को किससे दिखाते हैं? समुच्चय को बच्चों किससे दिखाते हैं? अंग्रेजी के बड़े जो अक्षर होते हैं, कैपिटल लेटर। तो जैसे बच्चों मैंने कुछ भी मान लिया, मैंने मान लिया कि ये हमारा है ए वन, आप देख सकते हैं ए वन कैसे मैंने लिखा हुआ, कैपिटल वन को मान लिया थोड़ा अलग दिखाने के लिए। अब देखिए क्या हुआ, तो यहां पर क्या हुआ बच्चों, ए वन हमारा एक समुच्चय हो गया, पहली बात। उसके अंदर जो आएंगे, मैं किसकी बात कर रहा हूं बच्चों, वर्णमाला की, अंग्रेजी के कितने आते हैं वो 26 होते हैं। तो जैसे अब यहां पर देखो मैंने कर दिया बराबर, पहली बात यहां खत्म, ठीक। अब दूसरी बात क्या, तो बच्चों ये तो मैंने दिखा दिया कि भैया ए वन हमारा समुच्चय है किसका, अंग्रेजी के जो वर्णमाला होते हैं 26 नंबरों का, अक्षरों का। चलो अब होगा क्या, इसको मैंने ए वन तो लिख दिया, अब बराबर भी लगा दिया, ये भी आएगा ही आएगा, पक्का आता है ये। अब इसको बच्चों होता क्या है, हमें एक ब्रैकेट, जैसे आपको मैं देखो बताता हूं ब्रैकेट, आपने बच्चों तीन प्रकार के ब्रैकेट पढ़े होंगे, तीन प्रकार के, कौन कौन से हैं देखिए जरा, आपको तुरंत याद आएगा कि हाँ ये तो हमने ब्रैकेट्स पढ़े हैं, इनका हमने यूज़ किया है। तो बच्चों आप देखेंगे एक तो होता था ये वाला ब्रैकेट छोटा, इसको हम बोलते हैं छोटा ब्रैकेट, आप भी यही बोलते होंगे। आगे बढ़ो, दूसरा बच्चों आता है कुछ इस टाइप का, ये देखिए कुछ इस टाइप का तो आता है, इसको हम क्या बोलते हैं हिंदी में, मंझला ब्रैकेट। ऊपर वाला छोटा, दूसरा वाला क्या बच्चों मंझला। एक और आता है वो बड़ा वाला, देखो ये, तो ये आपका होता है बच्चों, मैंने आपको तीनों बता दिए, छोटा, मंझला और बड़ा वाला। तो मैं आपको लिखा भी देता हूँ, देखो यहाँ पर बच्चों ये कौन सा है, छोटा वाला है, तो आप इसको लिख दो कि भैया ये छोटा वाला है, ठीक है। तो आपको हर चीज़ पता होनी चाहिए। ये हमारा क्या है, मंझला है, तो उसको मंझला लिख दो। और तीसरा वाला क्या होता है आपका, ये इसको बोलते हैं बड़ा ब्रैकेट, तो उसको बड़ा ब्रैकेट लगा दो। मतलब ये बात है आपको पता होनी चाहिए बच्चों, ठीक है। अगर बाई चांस थोड़ा सा दिमाग से हट गया है तो आप यहाँ पर देख के उसको समझ सकते हैं, छोटा बड़ा और मंझला जो आपको मैंने बताया। अब क्या होगा, समुच्चय को कैपिटल लेटर से दिखाते हैं, वो भैया मैंने दिखा दिया, उसके आपको उदाहरण भी दे दिए, कुछ भी मान लो बड़ा मान लो। अब आगे आओ, आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पर लिखा समुच्चय के बारे में बराबर आएगा आएगा, इन तीनों में से बच्चों, इन तीनों में से एक ब्रैकेट हमेशा हमेशा समुच्चय के लिए यूज होता है, हमेशा होता है। कौन सा होता है बच्चों, ये वाला मंझला ब्रैकेट। आप ये देख लो पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, और आगे भी अगर समुच्चय का यूज आएगा कहीं पर भी तो हम क्या करेंगे, कैपिटल लेटर लेंगे और ब्रैकेट कौन सा बनाएंगे, मंझला वाला। ये समुच्चय के लिए होता ही होता है बच्चों। तो अब ए वन आ गया, बराबर आ गया। अब क्या हुआ, यहां आपको मैंने क्या बताया, ब्रैकेट कैसा आ जाएगा, मंझला। तो ये जो बच्चों ब्रैकेट आता है, मंझला ब्रैकेट जो आता है, उसके अंदर हम उस अवयव को लिखते हैं, चाहे वो अवयव की बात किसी चीज की भी हो, हमें मतलब नहीं है उस बात से।
अंग्रेजी के वर्णमाला के 26 आ रहे हैं तो 26 आ जाएंगे इसके अंदर। मैं कह रहा हूं दो से लेके दस तक सम संख्याएं, दो चार आठ छः ये आठ दस, वो पूरी पूरी आ जाएंगी। तो इस प्रकार से वो उसके क्या कहलाते हैं बच्चों, अवयव। मैं आपको देखो कुछ लिख के बताऊंगा यहाँ पर। जैसे यहाँ पर जो छब्बीस अक्षर हैं तो छब्बीस की छब्बीस लिखना सही नहीं है, तीन चार लिख के हम सीधा वहां पर आ जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप ये देखिए ए बी सी और डैश करके बच्चों ये कितना आ गया हमारा जेड। तो अब ये पूरा एक प्रकार से बच्चों समुच्चय बन गया। क्या ए वन हमारा समुच्चय था, कैसा लिखा है मैंने इसको, बड़ा बराबर ब्रैकेट हमेशा याद रखना मंझला ही बनता है, बना दिया मैंने। किसको मैं ले रहा हूं, किसको इकट्ठा कर रहा हूं मैं, अंग्रेजी वर्णमाला के 26 जो होते हैं अक्षर ए बी सी डी। देखो मैंने ए बी सी डी पूरा ना लिख के कहां तक पहुंच गया मैं, जेड तक। तो अब क्या हुआ, ये जो होता है बच्चों, ये देखिए, ये जहां पर मैं अंडरलाइन कर रहा हूं इस पर आपका फोकस जाना चाहिए, जहां पर मैं क्या कर रहा हूं अंडरलाइन, तो उस ब्रैकेट के अंदर जो भी आएगा उसका नाम क्या होता है बच्चों, आप देखेंगे अवयव। जैसा तीसरा पॉइंट आओ, तीसरे पॉइंट पर आओ, समुच्चय के अवयवों को अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षरों द्वारा प्रदर्शित करते हैं, जैसे A B C X Y Z. मतलब अगर अवयव आ रहे हैं तो आप उसको स्मॉल में भी दिखा सकते हो, ठीक है। अब आप यहां सोचेंगे ए बी सी और ये हमारा डैश कैसे आ गया जेड, उसी को बच्चों ने चेंज करने के लिए यहां पर क्या किया ए वन। मैं यहां पर कौन से अक्षर यूज कर रहा हूं बच्चों, कैपिटल लेटर, किसके अंदर, उसके अंदर। अब आपको देखो अगर वो कह रहा है कि छोटे अक्षर यूज होंगे तो आप इसको छोटे में चेंज कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब बात क्या हुई, समुच्चय को किससे दिखाएंगे, बड़े जो होते हैं कैपिटल लेटर, उसके बाद मंझला ब्रैकेट आएगा और वहां पर इसके अवयव आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ बच्चों हमने जो ले रखे हैं वो क्या ले रखे हैं, जैसे होता है ए बी सी डी करके समथिंग, तो आप इसको इस प्रकार ले सकते हो। और दूसरा केस आप यहाँ भी लिख दो, देखो कि यहाँ पर जैसे आप लिख दो ए वन बराबर मंझला ब्रैकेट तो आपका आना आना है। अब अवयव अगर इस प्रकार लिखना है ए बी सी डी तो आप इसको ऐसे कर दोगे, कैसे, ए बी सी और जेड करके। तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखो फिर, मतलब ये जो मैंने आपको बच्चों बताया है, ये जो मैंने आपको पॉइंट बताया है ऊपर, उसका मतलब क्या है कि जो एक कलेक्शन होता है वो मंझले ब्रैकेट के अंदर आता है। बस ये समझाने के लिए है, ये पॉइंट जो मैंने आपको बताया कि समझाने के लिए कि भैया इसको हम उसके अंदर लिखते हैं। अब बात किसकी आ गई थी, जो लिखा जाता है जो लिखा जाता है बच्चों वो लिखा जाता है स्मॉल में, मतलब ये आपकी पूरी पूरी कंडीशन आ गई इस तीसरे पॉइंट को दिखाने की। और जो बच्चों मैंने ऊपर बताया वो बस थोड़ा एक समझाने के लिए एक आइडिया कि भैया यहाँ पर किस किस प्रकार से हम इसको दिखाते हैं। बच्चों एक एक पॉइंट्स इसलिए आपको डिटेल बता रहे हैं क्योंकि इस पूरे चैप्टर में ये पॉइंट्स आपको ढंग से पकड़ में आएंगे तो आप आसानी से सवालों को कर सकते हो। अब बच्चों हम बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट्स की तरफ कि अगला पॉइंट्स हमारा क्या है। देखिए ये आपका आ रहा है बच्चों नेक्स्ट। अब बच्चों जैसा आपको मैंने क्या बताया था अभी, समुच्चय की परिभाषा, वस्तुओं का एक कलेक्शन होता है, एक संग्रह होता है, कैसा बच्चों, सुपरिभाषित। उसके एग्जाम्पल आप देखेंगे यहां पर दे रखे हैं कि भैया इस इस प्रकार से आप इसको ले सकते हो। देखिए कैसे बच्चों, पहला एग्जाम्पल, मतलब ये जो एग्जाम्पल दे रखे हैं बच्चों, मैं कह रहा हूं यही नहीं मानना है, कुछ भी ले सकते हो आप, कुछ भी। ये तो आपको बता रखा है कि यार ये जो हमें बता रखा है वो आपका समुच्चय होगा ही होगा। देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या है बच्चों, फर्स्ट पॉइंट आप देखेंगे क्या आ रहा है, दस से कम विषम प्राकृतिक संख्याएं। बच्चों दस से कम विषम नंबर कौन कौन से होंगे, प्राकृतिक। आपको पता है प्राकृतिक संख्याएं, ये तो पता होगा शुरू कहां से होती हैं। ये देखो मैं आप भी लिखा देता हूं, प्राकृतिक जो संख्याएं होती है बच्चों, देखो अभी एक चीज और आने वाली है, अभी देखिए प्राकृतिक संख्याएं जो होती हैं वो आपकी शुरू किससे होती हैं, ये देखिए, देखो मैं आपको ऐसे बता देता हूं, एक दो तीन, ये कुछ मतलब ये जो चीजें आ रही है बस आपको समझाने के लिए कि आखिरकार क्या क्या होता है, किस प्रकार लिखा जाता है, क्या मतलब है ब्रैकेट के अंदर के मतलब नंबरों का क्या कहलाते हैं उसके अवयव। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब जैसे बच्चों एक हमने वो ले लिया, ठीक है, हमको बताइए प्राकृतिक संख्या क्या क्या होती हैं, एक दो तीन चार चलती जाएंगी। ये कहां तक जा रहा है बच्चों, दस से कम कौन कौन सी होंगी, सिंपल सी बात है बच्चों, एक तीन पांच सात नौ, दस से कम कह रहा है, ठीक है। अब आप बताइए बच्चों, क्या अगर मैं आपसे बोलता हूं बीस से कम, बीस से कम सम संख्याएं, बीस से जो कम हो सम संख्याएं, आप क्या बोलोगे, दो चार छह आठ दस बारह चौदह सोलह, सोलह पर रुक जाओगे। तो क्या ये बात निश्चित नहीं है कि हाँ हम यार ये बीस से कम संख्या को निकाल सकते हैं? तो जो बात निश्चित होगी वो आपका समुच्चय है, और जो थोड़ा सा अनिश्चित हो गया, जिसके बारे में आपको जानकारी ही नहीं है या कुछ आप थोड़ा सा समझ नहीं पा रहे हैं बात को कि कैसे होगा, वो आपका समुच्चय नहीं होगा। दूसरा पॉइंट आप ये देख सकते हैं, भारत की नदियां समुच्चय है। हमने देखो क्या किया बच्चों, आपको पता है, देखो ये तो आएगा ही आएगा, ये तो बच्चों आना ही आना है, उसके लिए किसके लिए, समुच्चय के लिए, जैसा आपको मैंने बताया था। यहां पर आप क्या लिख दो बच्चों, यहां देखो भारत की नदियां, जितनी भी नदियां हैं भारत की, उसके बारे में कंफर्म है बच्चों, जानकारी होती ही होती है। गंगा नदी, यमुना नदी, जितने भी हैं बच्चों, तो वो उसके अंदर आ सकता है, मतलब हम इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं निश्चित रूप से, तो वो आपका समुच्चय हो गया। ऐसे बच्चों ये आपके देखो तीसरा जो आज आया था, आपको ये पता है बच्चों क्या, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर कौन कौन से होते हैं, A E I O U, A E I O U, हमको पता है होते ही होते हैं ये, ये तो चेंज नहीं होते, ये भी भैया निश्चित है। जो निश्चित है, जिसके बारे में जानकारी है बच्चों, वो आपका समुच्चय होता है। तो ये बच्चों आप इसके एग्जाम्पल कह सकते हैं, ठीक। ऐसे आप चौथा देख लो, विभिन्न प्रकार के त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, या आपके जो होते हैं आइसोलेस, जिसमें दो भुजाएं बराबर होती हैं, उनको आप इकट्ठा कर सकते हो, वो भी आपका समुच्चय हो जाएगा। तो बच्चों समुच्चय अब आखिरकार क्या हुआ, बस फिर मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। समुच्चय आपका हुआ एक ऐसा कलेक्शन, एक ऐसा संग्रह है जो आपका सुपरिभाषित हो, जिसके बारे में आप निश्चित रूप से कह सकते हैं कि हाँ मुझे इसके बारे में जानकारी है। जहाँ थोड़ा सा आप सोचने पर, विचारने पर थोड़ा सा परेशान हो रहे हो, या कुछ आपको आइडिया नहीं आ रहा है, या जो निश्चित नहीं है वो आपका समुच्चय नहीं होगा, इस पर आप ध्यान रखिए। अब मैं बढ़ता हूं आगे बच्चों, आगे आपका पॉइंट्स आएगा। ये देखो बच्चों, ये तो इसी के एग्जाम्पल हैं, जैसे और देख लीजिए एक बार और, संख्या 210 के अभाज्य गुणनखंड, संख्या बच्चों कौन सी ले ली इसने, देखो 210, आप इसके देखेंगे अभाज्य गुणनखंड आप निकालिए। अभाज्य का मतलब आप ये कह सकते हैं कि वो नंबर जो बस अपने आप से डिवाइड होगा। कौन कौन से इसने लिए, 2 3 5 7, तो 2 3 5 7 ये भी एक निश्चित है कि भैया ये आपका अभाज्य गुणनखंड है, समुच्चय हो जाएगा। आगे आइए, समीकरण x square minus five x plus six बराबर जीरो। आप देखेंगे ये समीकरण है, कितनी इसमें घात आ रही है, घात तो आपको पता है, जैसे मान लो बच्चों मैंने ऐसे ही मान लिया x की पावर चार plus five x plus three, कुछ भी बच्चों। तो ये जो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं अपनी तरफ से, मेरा ऐसे ही है बस, बस आप समझ जाओ बात को कि क्या कहने वाला है।
ठीक, अब यहां बात किसकी हो रही थी, x square minus five x plus six बराबर जीरो। हमको पता है कि भैया इसमें x की सबसे बड़ी घात, घात को इंग्लिश में बोलते हैं पावर, कितनी आ रही है, दो आ रही है, तो उसके दो होंगे मूल। मूल समझ गए, x के दो मान आएंगे। मैंने जो एग्जाम्पल बना दिया वो उसमें चार आ जाएंगे, इस प्रकार। तो ये निश्चित है कि भैया इसके अगर दो मूल हैं तो हमें दो निकाल दिए, दो और तीन, ये भी समुच्चय हो जाएगा। जिसके बारे में जानकारी है, जिसके बारे में आप निश्चित कह सकते हो वो समुच्चय है, वरना समुच्चय नहीं है। आपको किस प्रकार दिखाना था वो भी मैंने दिखा दिया। आपने देखा होगा कि मैंने मंझला ब्रैकेट बनाया, वहां पर जैसे अक्षर ले ली थे कैपिटल, तो वो आप कैपिटल पर फोकस मत करो, आप ये देखो कि ये वो मतलब किस प्रकार कहा जा रहा है। जबकि, जबकि आपको मैंने क्या बताया था, तीसरा पॉइंट, जो इसके नंबर आएंगे वो कैसे लिखे जाएंगे, स्मॉल। ठीक है, जो नंबर आएंगे एक बार और देख लीजिए। देखो जैसे यहां मैं x मान लूं बच्चों, x को समुच्चय मान लें, ये देखो ये तो आना ही आना है, मंझला ब्रैकेट, उसमें कोई डाउट नहीं है, वो तो आएगा आएगा। मैं बच्चों ऐसे ही मान लेता हूं, मैं नंबर ले रहा हूं दो से लेके दस तक, कहां से कहां, दो से दस तक। तो ये देखो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो मैंने क्या बोला कि यार मुझे दो से दस तक नंबर चाहिए, दो से लेके दस तक नंबर चाहिए। तो क्या हुआ, दो से लेके दस तक ले लिया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस हो गया। ये भी आपका समुच्चय है, जिसके बारे में जानकारी है वो आपका समुच्चय है। अब मैं बढ़ता हूं आगे वाले पॉइंट्स पर, आगे क्या होने वाला है वो देखो। आइए बच्चों, अब कुछ बच्चों ऐसे उदाहरण आपके सामने आ रहे हैं जिनके बारे में आपको तुरंत पता होना चाहिए। अब आप कहेंगे मैं तुरंत क्यों कह रहा हूं, क्या होगा। देखो ऐसा भी हो सकता है आपको सवाल मिलेगा कि एक सवाल दिया उसने, चाहे वो एग्जाम्पल हो या एक्सरसाइज का एक सवाल दिया, और वहां पर क्या हुआ बच्चों, उसने एन लिख दिया। एन लिख तो दिया, पर एन क्या है आपको पता ही नहीं यार। कहीं पर उसने क्या लिख दिया, जेड लिख दिया, जेड के बारे में नहीं बता रखा। और ये भी हो सकता है बच्चों, कहीं कहीं बताता है, कहीं कहीं नहीं बताता है। तो जहां बता रहा है वहां तो चलो टेंशन नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, पर जहां पर नहीं बताएगा वहां टेंशन शुरू हो जाएगी आपकी, और पता नहीं है तो और ज़्यादा टेंशन। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां बच्चों देखो, जहां मेरा हाथ जा रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात आपके समुच्चय हैं और किस प्रकार के समुच्चय हैं वो यहाँ पर हमको बताया गया है। तो इसका मतलब क्या है, आपको ये पॉइंट्स भी याद होना चाहिए कि भैया एन आ रहा है तो एन क्या होता है, आर आ रहा है आर क्या होता है, जेड जेड क्या होता है, क्यू क्यू क्या होता है। देखते हैं चलो उसको बच्चों एक बार और। सबसे पहला आपका जो बिंदु आ रहा है वो क्या आ रहा है, एन। एन को बच्चों उसने क्या लिखा हुआ, स्मॉल लिखा हुआ या कैपिटल में? कैपिटल में। तो कैपिटल में लिखने का मतलब ये आपका समुच्चय में काउंट होगा या ये आपका समुच्चय होगा। पर एन होता क्या है देखते हैं। एन बच्चों होता है प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। तो प्राकृत संख्याएं आपको मैंने क्या बताई हैं, शुरू कहां से होती हैं, एक से। वो बच्चों शुरू कहां से होंगी, एक से शुरू होंगी और चलती जाएंगी वो, एक दो तीन चार पाँच छः। अगर सवाल में कहता है भैया ये प्राकृत संख्या है एक से लेके सौ, तो एक से लेके हम सौ तक कर सकते हैं। तो एक से शुरुआत होती है। आगे देखो बच्चों क्या आ रहा है, जेड बच्चों होता है पूर्णांकों का समुच्चय। जेड क्या है, जेड यहां देखो क्या है बच्चों, पूर्णांकों का समुच्चय। आपको मैं एन पीछे लिखा चुका हूं, एन लिख दो, प्राकृत संख्याएं एक से शुरू होंगी चलती जाएंगी वो। जेड बच्चों क्या होता है, जेड आपका होता है समुच्चय पूर्णांकों का। अब बच्चों पूर्णांक क्या होते हैं, पूर्णांक का तो आप नाम ही समझ जाओ, जो पूर्ण नंबर हो, पूर्ण मतलब जो आपका भिन्न में नहीं आएगा। अब पूर्णांकों का समुच्चय plus one plus two plus three आ सकता है, minus one minus two minus three आ सकता है, जीरो भी आ सकता है। तो आप देखो इसको इस प्रकार लिख लीजिए, देखो minus one minus two minus three बच्चों। और अभी देखो मैं यहाँ पर जो डेड डैश लगा रहा हूँ ना, उसका मतलब यह है कि ये नहीं इतना ही है कि इसी प्रकार होता रहेगा। अब देखो आपका जीरो भी आएगा, फिर वन टू थ्री, ये इस प्रकार से होगा। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अगर जेड लिखा होगा तो जेड का मतलब पूर्णांकों का समुच्चय होता है। प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है और जीरो भी। तीसरे पर आओ, तीसरा बच्चों क्या है, क्यू। क्यू भी इसने कैसे लिखा हुआ, कैपिटल, वो तो लिखेगा लिखा गया समुच्चय है तो। परिमेय संख्याओं का समुच्चय क्या है बच्चों, परिमेय संख्याएं। आपको मैं इसका भी एक आइडिया देता हूं बच्चों। क्यू अगर परिमेय संख्याओं का समुच्चय है तो परिमेय संख्याएं वो होती हैं जो आपकी भिन्न के रूप में लिखी जाती है, मतलब पी बटे क्यू। कुछ आप ये समझ लो कि यहाँ पर आप जैसे ये बना लो, ठीक है, एक आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा पी वन बटे Q one comma पी टू बटे क्यू टू। और देखिए बच्चों इसको मैंने छोड़ दिया, मतलब एक ऐसा समुच्चय है जिसमें अवयव कैसे आएंगे, पी बटे क्यू की फॉर्म में, वो आपका क्या हो जाएगा, परिमेय। आगे बढ़ो, आर आ रहा है वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, कि भैया वास्तविक संख्याएं, बच्चों वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, कुछ भी प्लस माइनस जीरो भिन्न आ जाएगा, प्लस का भिन्न आपका माइनस का आएगा, सारा सारा आपका वो हो जाएगा क्या, वास्तविक संख्याएं आपकी, सब कुछ। मैं आपको बच्चों इसका भी हिंट देना चाहूंगा आपको, ठीक है। देखो बच्चों ये इसलिए आपको थोड़ा सा इस डिटेल बताई जा रही है कि जब सवाल आप करोगे तो वहां कोई दिक्कत ना आए, एक आइडिया रहे कि यार ये वहां से हमारा कनेक्ट सवाल है, मेरा मतलब ये है कहने का। चलो आगे बढ़ते हैं। आप बच्चों मैंने क्या बताया, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, सब कुछ आएगा इसमें। देखो जैसे आपने ले लिया one two zero minus one minus two, ठीक है बच्चों, माइनस का एक बटे दो, माइनस का तीन बटे दो, डैश डैश करके आपका आ गया पाँच बटे छः, कुछ भी। तो आप देखेंगे यहाँ पर सारे नंबर आ रहे हैं, भिन्न भी आ रही है, प्लस की आ रही है, माइनस की आ रही है, जीरो भी आ रहा है, पूर्णांक भी आ रहे हैं, सारे सारे आपके क्या होते हैं, वास्तविक संख्याएं। आगे बढ़ते हैं, जेड प्लस बच्चों देखो आप ऊपर देखिए जहां मेरा हाथ जा रहा है, हाथ भी जा रहा है और जहां मैं हाथ लगा रहा हूं यहां पर इस पॉइंट पर, जेड क्या था, पूर्णांकों का समुच्चय। कुछ कहा था किसने भैया, जेड में जो पूर्णांकों का समुच्चय है उसमें आप प्लस लो माइनस लो, कुछ कहा था नहीं, तो सब आएंगे। अगर वो कहता है, यहां कह रहा है बच्चों, यहां कह रहा है, देखो जेड प्लस, ये देखो ये क्या कह रहा है बच्चों, जेड प्लस, मतलब जेड तो पूर्णांकों का समुच्चय है, कंफर्म है, होता ही होता है, पर ऊपर क्या इसका साइन आ रहा है, प्लस का। अब प्लस के साइन का मतलब क्या हुआ कि यहां पूर्णांक तो हैं पर सारे सारे प्लस के हैं, तो यहां आप वो नहीं ले सकते माइनस, तो आप यहां पर ये ले लेंगे एक दो तीन जीरो तो बच्चों आएगा ही आएगा, वो तो आपका दोनों में काउंट हो जाता है। तो ये आपका जेड प्लस हो गया, पूर्णांक आएगा सारे सारे प्लस के। क्यू प्लस धन परिमेय संख्याओं का समुच्चय। आपको मैंने क्यू क्या बताया, क्यू क्या होता है, जिसमें आपके अवयव या जो होती है इसमें उसकी फॉर्म जो होती है, जो रूप होता है, कैसा होता है बच्चों, P by Q, P one Q one, P two Q two, ठीक। यहां पर इस पे तो बच्चों दोनों आ सकते हैं, प्लस भी आ सकता है माइनस भी आ सकता है, पर अगर ये प्लस का हो गया तो यहां सारे सारे नंबर प्लस के आएंगे, आप माइनस का ले ही नहीं सकते।
तो ये पॉइंट बच्चों आपको पता होना चाहिए सारे सारे, क्योंकि सवाल में जब मान लो आ गया भैया आर, आर आपको पता नहीं, अरे आर के आर क्या होता है, इसलिए आपको थोड़ा बहुत हम यहाँ से हिंट आपको देना चाह रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। आर प्लस, आर प्लस क्या हो बच्चों? धन वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। अब बच्चों मैं आपको एक हल्का सा हिंट दूं, आप सिंपल सिंपल याद कर लो। सिंपल सिंपल का मतलब क्या हुआ? देखो बच्चों एन जो है, एन तो प्रकृत संख्याएं होती हैं, वो एक से शुरू होंगी, चलती जाएंगी, उसमें ना माइनस आता है ना जीरो आता है ना भिन्न आएगा, उसकी तो बात है ही कंफर्म। अब जैसे मैंने जेड बताया, जेड में पूर्णांकों का समुच्चय सारे पूर्णांक ले लिए, प्लस माइनस जीरो सब आ गए, पर ऊपर प्लस आ गया तो प्लस प्लस ले लो, ये आसान तरीका है। माइनस आ रहा है तो पूर्णांक को क्या ले लो, माइनस में ले लो, तो वही चीज़ आप कह सकते हो आगे बना सकते हो। एक के बारे में पता है, ऊपर साइन देख लिया, प्लस है तो प्लस प्लस लेने होंगे, माइनस है तो बच्चों माइनस माइनस। अब मैं बढ़ता हूं आगे बच्चों, अब आया एकदम आप कह सकते हो, हमने आपको अब तक क्या क्या बता दिया, समुच्चय की परिभाषा, उसके एग्जाम्पल, उसको लिखने का तरीका भी कि वो लिखा जाएगा अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में, ये आपको मैंने बता दिया, वो तो एग्जाम्पल आपको मैंने बताया था किस प्रकार लिखा जाएगा। फिर आपको क्या बताया मैंने बच्चों, ब्रैकेट कौन सा लगाओ, मंझला ब्रैकेट। कौन सा आएगा बच्चों ब्रैकेट? मंझला वाला, मतलब दूसरे नंबर का जो आपको मैंने बताया था। फिर आपको हमने क्या बताया, अवयव क्या होते हैं, अवयव क्या बताया आपको, जो उसके अंदर आ रहे हैं, कुछ भी आए अंदर, सेब, फल, A B C D, number, कुछ भी, वो उसके अवयव होते हैं, जैसा आपको मैंने यहाँ पर साथ साथ बताया, ठीक है। उसके अंदर जो आता है वो होते हैं इसके अवयव। अब बच्चों हुआ क्या, समुच्चय को दिखाने के दो तरीके होते हैं। समुच्चय को बच्चों दिखाने के दो तरीके होते हैं, मैं आपको देखो चाहो यहाँ पर बता दूंगा और उसके अकॉर्डिंग ये फर्स्ट हो जाएगा और उसके बाद जो आएगा वो सेकंड। तो मैं यहाँ बच्चों आपको लिखाना चाहूँगा, समुच्चय को, ठीक है, समुच्चय को निरूपित, निरूपित करने के, ठीक है, करने के, ठीक है, आप देख सकते हैं समुच्चय को निरूपित करने के दो तरीके होते हैं। आप इसको ऐसे लिख दो भैया, क्या दिक्कत आ रही, तरीके होते हैं। तो अब बच्चों जैसा मैंने आपको यहां पर क्या लिखाया कि मैंने आपको अलग से दिखा दिया, समुच्चय को दिखाने के दो तरीके होते हैं। अब उन दो तरीकों में भैया क्या क्या होता है। सबसे पहले, सबसे पहला जो नंबर आप देखेंगे किसका आता है, नंबर फर्स्ट। देखो मैं तभी इसको यहां से यहां कनेक्ट कर दिया कि समुच्चय को दिखाने के दो तरीके होते हैं, जैसा आपको मैंने बताया। नंबर फर्स्ट क्या होता है बच्चों, उसका नाम क्या है, आपको नाम याद होना चाहिए और उसको लिखने का तरीका, क्योंकि एग्जाम्पल में आप देख सकते हो या जब देखेंगे, जब हम कराएंगे आपको, सवाल ऐसा आ सकता है कि भैया इसको इस प्रकार लिखो, इसको दूसरे प्रकार से लिखो, तो क्या होता है देखते हैं। तो बच्चों जो उसका नाम होता है वो नाम होता है रोस्टर। ये देखिए जो उसका नाम है बच्चों वो है रोस्टर पहला, या दूसरा नाम भी दे रखा है, दूसरा नाम भी आपको पता होना चाहिए। देखें क्या है, सारणीबद्ध रूप। तो अब समुच्चय को दिखाने के बच्चों कौन कौन से दो केस हो गए। मैं पहला केस मैं कहूंगा पहले, दूसरा केस बताएंगे इसके बाद। पहला केस कौन सा हो गया, रोस्टर या सारणीबद्ध रूप। इतनी बात आपकी क्लियर हो गई जो आपको बताया। अब बच्चों बात किसकी हो रही है भैया, रोस्टर होता है, तो लिखते कैसे हैं, उसका तरीका क्या है, तो अब बताएंगे बच्चों उसका तरीका, किसका, रोस्टर रूप का। देखिए आगे क्या होने वाला है। ये आगे बच्चों, ये आ गया इसका मतलब यहां पर आप देखेंगे ए बी सी, आप कुछ भी बना लो पर आपको तरीका आना चाहिए कि जब भी किसकी बात आएगी, रोस्टर की, रोस्टर रूप की बात आएगी तो मुझे इस प्रकार लिखना है। देखो पहले आपको मैं समझाऊंगा और वो देखिए किस प्रकार। तो बच्चों आप सबसे पहले देखिए, जैसे कि इसने एक एग्जाम्पल यहां पर मान लिया है, समझ लीजिए पहले कि आखिरकार है क्या। एक कह रहा है बच्चों संख्या हमने ले ली बयालीस, कुछ भी ले लो, मैं ले रहा हूं बारह पंद्रह, कोई दिक्कत नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं। बयालीस को विभाजित करने वाली सभी प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। आप यहां देखिए, देखो संख्या बच्चों मैंने क्या मान ली, बयालीस। आप देखिए पहले बात को समझना कि हो क्या रहा है। एक संख्या मैंने क्या ले ली, बयालीस, ठीक। हम ये कह रहे हैं कि बयालीस को जो जो संख्याएं विभाजित करेंगी पूर्ण रूप से, मतलब कोई शेष ना बचे, उनको इकट्ठा करते हैं पहले। देखो तो बच्चों संख्या बयालीस है, जैसे आप कुछ भी मान सकते हो, मैं तो कह रहा हूँ संख्या आप ले लो पंद्रह बीस, उससे कोई मतलब नहीं है, बात समझने वाली जरूरी है कि क्या हो रहा है। बयालीस ऐसे मैंने मान लिया, एक उदाहरण अभी देखो क्या होने वाला है। अब हमको पता है बच्चों संख्या बयालीस को कौन कौन से नंबर विभाजित करेंगे प्राकृतिक संख्याओं में। आप देखेंगे एक, एक बयालीस को विभाजित कर देगा पूरा पूरा, दो देख सकते हो, तीन, छः, सात, चौदह, इक्कीस, बयालीस। तो ये सारे के सारे नंबर क्या हुए बच्चों, देखो अब जरा ध्यान से देखना कौन कौन से नंबर है वो, एक, दो, तीन, छः, सात, चौदह, इक्कीस और बयालीस, ये तो है। बयालीस को जो विभाजित करेंगे प्राकृतिक संख्याएं वो आपकी ये तो हो रही हैं एक से लेके बयालीस तक, जो जो उसको विभाजित करेंगे। इतनी बात आपकी हो गई खत्म। अब मैंने क्या किया, उनको लेके क्या बना दिया, समुच्चय। उस बात को लेके कि भैया बयालीस को विभाजित करने वाली संख्याएं कौन कौन सी हैं प्राकृतिक, उनको मैंने देख लिया, उनको यहाँ पर नोट भी कर लिया, इतनी बात खत्म। अब उस पूरे को जैसा मैंने आपको देखो अभी बताया है, कैसा लिख दो, मंझले ब्रैकेट में। देखो मंझला ब्रैकेट तो आएगा ही आएगा, ये तो आप समझ लो कंफर्म है, वो तो आना ही आना है, चाहे आप पहले केस को देखो या दूसरे वाले केस को, मंझला ब्रैकेट तो आता ही आता है, उसमें कोई वो नहीं है, वो तो आएगा ही आएगा, देखो कंफर्म है, आ गया। तो अगर हमने जो बात यहाँ पर कह रहा है उसको पहले हमने देखा कि क्या बात थी वो, कि संख्याएं कौन कौन सी आ रही थी, उन संख्याओं को बच्चों मैंने कैसा लिखा हुआ आप ये देखिए, देखो उन संख्याओं को मैंने लिखा हुआ है कॉमा लगा के, उन संख्याओं को जो संख्याएं उसको विभाजित कर रही थी, एक, तीन, छः, सात, चौदह, इक्कीस, जो नंबर थे हमारे, उन संख्याओं को मैंने कहाँ लिखा, देखो जहां मेरा हाथ जा रहा है आप देख सकते हैं, देखो ये तो आएगा ही आएगा ब्रैकेट मंझला वाला, गारंटी है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। उन संख्याओं को मैंने उसके अंदर लिख दिया जो उसको विभाजित कर रही थी, जिसके बारे में कह रहा था, इस बात पर फोकस करना, जो वो कह रहा था उस बात को मैंने किस में लिख दिया, मंझले ब्रैकेट के अंदर और कॉमा लगा के। तो जब कॉमा लगाओगे संख्याओं के बीच तो वो आपका क्या कहलाता है, रोस्टर रूप।
उसको क्या बोलते हैं बच्चों? रोस्टर रूप या सारणीबद्ध रूप। अब पूरी बात क्या आई? समुच्चय में मंझला ब्रैकेट आएगा आएगा, कोई दिक्कत नहीं भैया, आ गया। जो बात वो कह रहा है, अब मैं आ रहा हूं बच्चों सेकंड पर। आप ये सोच रहे होंगे कि जो बात का मतलब क्या हुआ, सेकंड पर आओ। चलो सेकंड क्या है? सेकंड ये कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला के सभी स्वरों का समुच्चय। अब बच्चों मेरी बात सुनो, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर कौन कौन से होते हैं? अब यहां बात का मतलब ये है कि जिसके बारे में वो कह रहा है वो देखा, उस पूरे बात को जो संतुष्ट करेगा। संतुष्ट का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी ले लो, ऐसा नहीं है, संतुष्ट करना चाहिए। उस पूरे बात को पढ़ा आपने, क्या कह रहा है, उससे जो संतुष्टि वाले अवयव आएंगे उसको किस में लिख दो, मंझले ब्रैकेट में कॉमा लगा के, वो आपका रोस्टर रूप है, बात खत्म। तो ये आपका क्या हो गया, रोस्टर रूप। इतनी सी बात है बस बच्चों, ठीक है। अब बच्चों ये तो बात आ गई रोस्टर रूप की। देखो और भी देख सकते हो। अब देखो स्वर कौन कौन से थे, ए ई आई ओ यू, हमको पता है यही होते हैं। उसको कहाँ लिखा, लगा दिया भैया ब्रैकेट मंझला वाला जो आपको बताया मैंने। और क्या क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू. देखो ए ई आई ओ यू आए तो हैं, पर कैसे आए हैं, कॉमा लगा के। ये देखो जैसे कॉमा लगेगा आपका तो वो पूरा एक समुच्चय का कौन सा रूप कहलाएगा, रोस्टर रूप। सिंपल सी बात, आप चाहो तो ये भी देख सकते हो। विषम प्रकृत संख्याओं का समुच्चय। बच्चों प्रकृत संख्याओं का मतलब क्या आया हुआ इसका, क्या बताया था आपको, कैपिटल एन। अब आपको देखो ये बातें थोड़ा सा नोट करनी पड़ेंगी, कुछ बातें अब आपको नोट करनी पड़ेंगी जो हम बता रहे हैं साथ साथ कि बच्चों इसको अच्छे से समझ लो, इसको आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए कि किसका नाम क्या है। अब वो चीज़ पता होनी चाहिए। देखो यहाँ पर क्या कह रहा, क्योंकि यहाँ तो मैं बता रहा है विषम प्रकृत संख्याओं का समुच्चय। प्रकृत संख्याएं कौन कौन सी होती हैं आपको क्या बताया मैंने, एक दो तीन चार पांच चलती रहेंगी। यहां किसकी बात आ रही है, विषम की। यहां किसकी बात आ रही है बच्चों, विषम की। तो हम विषम नंबर ले लेंगे। देखो एक कॉमा तीन कॉमा पांच। अब बच्चों ये कुछ कह रहा है हमें कि भैया पच्चीस तक लो, तीस तक लो, तो भैया तीस से पहले ले लेंगे। कुछ नहीं कह रहा है तो डैश डैश का मतलब चलता जाएगा। ये देखो वही बात जो मैं कह रहा हूं आप पढ़ सकते हैं, वो लिखा हुआ है नहीं। अंत के बिंदु जिनकी संख्या तीन होती है यह बतलाते हैं कि इन विषम संख्याओं की सूची अंतहीन है। क्योंकि जब हमें कुछ कह ही नहीं रहा है तो उसका मतलब क्या है, एक ले लो, तीन ले लो, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, सत्रह, इक्कीस, आपका तेईस, उनतीस, चलता जाएगा वो तो विषम। जो कुछ कह ही नहीं रहा है तो इतना लंबा ना करके डैश डैश लगा देते हैं हम। ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। या तो कहता कि भैया विषम प्रकृत संख्याओं का समुच्चय दस तक, तो मैं क्या करता, एक, तीन, पांच, सात, नौ, बस खत्म हो गए। पर वो कुछ कह नहीं रहा तो चलता जाएगा, और चलते जाने का मतलब डैश डैश। तो ये बच्चों रोस्टर रूप लिखने का तरीका होता है पहला वाला। तो बच्चों मैं आपको दूसरा रूप भी बताना चाहूँगा। आ गया दूसरा रूप भी आ, आ गया आपके सामने। क्या है बच्चों वो, वो है क्या? उसका नाम होता है बच्चों समुच्चय निर्माण रूप। पहले का नाम क्या था? रोस्टर या सारणीबद्ध। बच्चों अच्छे से फोकस करना है आपको, अच्छे से बात को समझना है। देखो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हर तरीके से बात को आपको समझाएं, हर तरीके से, कुछ भी एग्जाम्पल लेने हैं कैसे भी, बस वो बात आपको मालूम पड़ जाए कि इसका मतलब क्या है। आगे बढ़ो। समुच्चय निर्माण रूप इसका दूसरा तरीका है, विधि है उसको लिखने की। अब बच्चों समुच्चय निर्माण रूप हुआ क्या भैया, किस प्रकार लिखा जाता है? अब मैं देखो आपको इसका एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, मैं आपको इसका क्या दे रहा हूं, एक एग्जाम्पल। उससे आपको एक आइडिया आ जाएगा कि हाँ यहां पर यार ये हमारा इस प्रकार होता है। देखिए बच्चों मैंने ये काम ये किया, समुच्चय है तो मंझला ब्रैकेट कंफर्म है, आपको बताया आएगा आएगा। मैंने यहाँ पर ले लिया दो चार छः, ठीक है, दो चार छः आठ, और देखो ये कर दिया बंद। एक मैंने समुच्चय ले लिया, समुच्चय तो मंझला ब्रैकेट कंफर्म है। यहां बच्चों मैंने नंबर ले लिए, जैसे एक एग्जांपल, देखो वही बात कह रहा हूं बच्चों, ये मैं एग्जांपल दे रहा हूं थोड़ा अपनी तरफ से, इसके जो एग्जाम्पल आएंगे वो भी आपको बता देंगे। दो चार छः आठ, और डैश डैश का मतलब हमारे चलते जा रहे हैं। आप यहां पर क्या ध्यान देंगे, इसको देखते हुए आपको कुछ नजर आ रहा है? ये देखो यहां पर अगर मैं ध्यान दूं तो दो चार छह आठ डैश डैश, मतलब डैश डैश इसी प्रकार से नंबर आ रहे हैं कि पहला दो आ रहा है, दूसरा चार आ रहा है, तीसरा छः आ रहा है, चौथा आठ आ रहा है, पांचवा दस आ रहा है, छठा बारह आ रहा है, इसी प्रकार से। तो आप एक बार नोट करो तो उस बात को नोट करना होता है समुच्चय निर्माण रूप में। आप ये भी कह सकते हो, आप ये भी कह सकते हो जो समुच्चय है, देखो ये समुच्चय है, अगर ये हमें दे रखा है रोस्टर रूप में, आप कह सकते हो कि रोस्टर रूप में है, रोस्टर में तो है, ब्रैकेट आ गया, कॉमा लगा दिया, रोस्टर रूप हो गया। इसको अगर मुझे किस में लिखना है बच्चों, समुच्चय निर्माण रूप में, तो हमें ना उसको देखना पड़ता है कि भैया ये जो आ रहा है वो किस प्रकार से हो रहा है परिभाषित। परिभाषित का मतलब क्या होगा यहाँ पर कि यहाँ पर जो आ रहा है वो सम संख्या आ रही है, विषम आ रही है, मतलब कुछ ऐसी कंडीशन बच्चों जो इस पूरे समुच्चय को परिभाषित कर दे, तो वो हमारा होता है समुच्चय निर्माण रूप। अब देखो कैसे, तो बच्चों ये ब्रैकेट तो कंफर्म है, आएगा ही आएगा, कोई डाउट नहीं है, बना के मैंने छोड़ दिया। अब क्या हुआ, यहां आप ध्यान से देखिए, बस उस बिंदु को पकड़ लो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। क्या आप देखेंगे बच्चों दो चार छः आठ दस बारह, ये सारे के सारे नंबर कैसे आ रहे हैं, सम संख्या। तो इस प्रकार आपको देखना है कि भैया जो आ रहा है वो किस प्रकार से आ रहा है, तो वो देख लो और उसको यहां लिख के बता दो, वो आपका हो गया समुच्चय निर्माण रूप। तो देखो, तो यहां आप देखेंगे बच्चों दो चार छः आठ, ये नंबर कैसे हैं, ये संख्याएं कैसी हैं आपकी, सम आ रही हैं। तो अब मैं इसको समुच्चय निर्माण रूप में कैसे लिखूंगा देखो। तो बच्चों ये तरीका होता है, ये आपने क्या बना दिया, मंझला ब्रैकेट। यहां पर आप शुरुआत करेंगे x के साथ। यहां शुरुआत कैसे होगी बच्चों, x के साथ। अच्छे से समझना, इसको मैं कैसे लिख रहा हूं समुच्चय निर्माण रूप में, x लिख दिया, ठीक। x को लिखते ही आगे आपको लगाने होंगे दो बिंदु। ये देखो एक ये आ गया, एक ये आ गया, x लिख दिया, दो बिंदु आपने लिखा लगा दिए, इतनी बात खत्म। अब बच्चों इस दो बिंदु को पढ़ते कैसे हैं भैया, क्या मतलब है इसका दो बिंदुओं का, देखो यहां मैं बताता हूं बच्चों, ये जो दो बिंदु होते हैं ना, देखेंगे आप ये, ये अब आपको मिलते जाएंगे कहीं ना कहीं, और विशेष रूप से कहाँ मिलेंगे, समुच्चय निर्माण रूप में। आप देखेंगे जहां आपको सवाल कराऊंगा मैं, एक्स, देखो इंग्लिश में तो बच्चों पढ़ते हैं इसको सच that, क्या पढ़ते हैं? देखो आपको मैं दोनों दिखाता हूं, देखो दोनों में आपको लिखाऊंगा। इंग्लिश में बच्चों उसको पढ़ते हैं सच दैट, क्योंकि थोड़ा बहुत तो आपको पता होना चाहिए ना। और हिंदी में क्या मतलब होता है इसका बच्चों, ऐसा है। ये देखो, तो इस दो बिंदुओं का जो ऊपर आ रहा है जो नीचे आ रहा है उसका मतलब क्या होता है, ऐसा है। इंग्लिश में सच दैट, पता होना चाहिए आपको, छोटी छोटी बातें होती है, बहुत मेन होती हैं। आपको बिंदु लगा रखे आप पढ़ ही नहीं पा रहे, भैया क्या है ये, आप ये थोड़ी पढ़ोगे एक्स दो बिंदु, ये तो नहीं पढ़ोगे ना, क्या पढ़ोगे एक्स सच दैट या एक्स ऐसा है। अब एक्स है कैसा, एक्स का मतलब क्या है बच्चों, यहां एक्स का मतलब है इन नंबरों से, इन नंबर से कि ये नंबर कैसे हैं, क्या है एक्स। मतलब आपको मैंने हिंदी में क्या लिखाया, ऐसा है, कैसा है, ऐसा हाँ कि ऐसा है का मतलब कि भैया उसके बारे में क्या जानकारी है। तो जानकारी क्या है, एक्स आपका या जो नंबर आ रहा है दो चार छः आठ, वो क्या है, एक सम संख्या। तो हम क्या करेंगे, यहां लिख देंगे एक्स सच दैट या एक्स ऐसा है, एक्स एक, ठीक है, एक्स एक सम संख्या है। आप इसको इस प्रकार लिख दो तो वो आपका समुच्चय निर्माण रूप कहला देगा। बस एक्स सच दैट का मतलब एक्स ऐसा है, कैसा है एक्स, कि एक्स हमारा जो आ रहा है वो आपका सम संख्या है। अगर आपने एक्स को ले लिया दो, क्या दो सम संख्या नहीं है? है। आपने ले लिया चार, चार भी है, तो इस पूरे को आप इतना भी कर सकते हो। तो ये है बच्चों दिखाने के तरीके, ठीक है। समुच्चय क्या था, परिभाषा क्या थी, उसको दिखाने के तरीके, मंझला ब्रैकेट कैसा आता है, समुच्चय को कैसे दिखाते हैं कैपिटल लेटर से, सब कुछ आपको बता दिया है बच्चों। तो मैं अब अगली क्लास में आपको कराऊंगा इसके और जानकारी दूंगा, फिर हो सकता है हमारा अगली क्लास में एग्जाम्पल भी शुरू हो जाए। तब तक बच्चों ये क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं। अब मिलेंगे आपसे नई क्लास में नए पॉइंट के साथ, नए टॉपिक्स के साथ। तब तक ओके, टेक केयर।